Hello students, welcome to the circulatory system lecture number 6। आज हम एक्चुअल में circulatory सिस्टम पढ़ने वाले हैं। जो हमारा एक्चुअल में circulatory सिस्टम है वो आज हम पढ़ेंगे। ब्लड circulatory सिस्टम, ये ब्लड circulatory सिस्टम क्या है? It's consist of the heart, veins, arteries and capillaries. Heart, veins, arteries and capillaries. Heart वो ऑर्गन है जो ब्लड को पंप करता है, पूरे बॉडी में हार्ट, अ, ब्लड को पंप करता है। कौन पंप करता है? That is heart. Veins क्या करते हैं? वेन्स बॉडी से ब्लड लेके हार्ट तक आते हैं। आर्टरीज क्या करते हैं? आर्टरीज ब्लड को हार्ट से लेके जाते हैं पूरे बॉडी में। और कैपिलरीज क्या होते हैं? कैपिलरीज बहुत ही थीन होते हैं। वो क्या होते हैं? वही आर्टरीज फर्दर डिवाइड होके आर्टियो-, आर्टीरियोली और आर्टीरियोली फर्दर डिवाइड होके क्या हो जाते हैं? कैपिलरीज। क्योंकि हमारे बॉडी में हर सेल्स तक तो ये वेन्स आर्टरीज नहीं पहुँच सकते, इसलिए ये वेन्स और आर्टरीज के स्मॉलर यूनिट्स हैं। ओके, द हार्ट, एक्चुअल में हमारा circulatory सिस्टम यहीं से स्टार्ट होता है। हार्ट, हार्ट क्या है? हार्ट का लोकेशन देख लो, not on the left side but it, it is felt so. हम हमेशा, अ, मतलब बड़ों को कहते सुनते आ रहे हैं कि हमारा हार्ट जो है वो कहाँ पे है? लेफ्ट साइड में है। एक्चुअल में वो लेफ्ट साइड में नहीं है, वो कहाँ पे है मैं अभी बताती हूँ मैं आपको। ये आपका, ये क्या है? ये आपका राइट लंग्स है और ये आपका लेफ्ट लंग्स है। ये छोटा होता है, लेफ्ट लंग्स राइट लंग्स से छोटा होता है, जबकि लेफ्ट लंग्स में, सॉरी राइट लंग्स में तीन लोब होते हैं, अंदर की तरह और एक लोब, यहाँ पे सिर्फ दो लोब, यहाँ पे एक लोब, पीछे की तरह और एक लोब। क्यों होता है? क्योंकि ये जो हमारा हार्ट है वो बीचों बीच है। ये समझ लो ये हमारा हार्ट है, ओके, ये हमारा हार्ट हो गया, थोड़ा सा ऐसे है। ये जो हमारा हार्ट है ऐसे होके थोड़ा सा ऐसे है, वो जो लंग्स के ऊपर चढ़ गया वो ऐस-, ऐसा नहीं है, थोड़ा सा उ-, उस तरफ टिल्टेड है, इसलिए हमें लगता है कि हार्ट कहाँ पे है, लेफ्ट साइड में है। Okay, the heart is right in the centre between the two lungs and above the diaphragm. ये हमारा डायफ्राम है, मैं और एक बार बना देती हूँ उसको। ये देख लो, ये हमारा डायफ्राम हो गया। ओके, ये क्या है? ये, ये, आ, अब मतलब मेरा डायग्राम इतना अच्छा नहीं बन रहा है, फिर भी आप सोच लो ये हमारा और, आ, सॉरी लेफ्ट लंग्स है। तो हार्ट कहाँ पे है? हार्ट ऐसा है, हार्ट थोड़ा सा मतलब मैं ऐसे बना रही हूँ, ऐसे होके थोड़ा सा उस तरफ को टिल्टेड है, अंदर की तरफ उस तरफ को टिल्टेड है। मतलब हार्ट हमारा स्टेर्नम जहाँ पे है, स्टेर्नम आप समझ सकते हो जो हमारा स्टेर्नम है उसके वहीं पे है, ठीक है, मतलब बीचों बीच है, लेकिन थोड़ा सा टिल्टेड है। जैसे कि हार्ट का शेप ऐसा है, ऐसा होके ऐसा, ये थोड़ा सा मतलब ये होके ये हो गया हार्ट का शेप। ये आप सोच सकते हो हार्ट है क्या बन रहा है पता नहीं, अच्छे से थोड़ा बनाने की कोशिश मैं कर रही हूँ। ऐसा कुछ सोच सकते हो कि हार्ट उस तरफ को थोड़ा सा ऐसा टिल्टेड है, ठीक है, ये थोड़ा सा अच्छा बना, ऐसे आप सोच सकते हो हार्ट का शेप है और थोड़ा सा वो टिल्टेड है कुछ, अ, किस साइड को, लेफ्ट साइड को, इसलिए हमें फील होता है कि हार्ट हमारा किस साइड में है, लेफ्ट साइड में। Okay, the narrow end of रफली triangular heart is pointed to the left side, यहाँ पे लिखा है। During walking contraction is most powerful in this side. हमारा क्या होता है जब हार्ट वॉकिंग में होता है, हार्ट तो हमेशा ही वॉकिंग में होता है, वो ऐसा एक ऑर्गन है जो कभी भी रेस्ट नहीं लेता। तो हमारा हार्ट जब कंट्रैक्ट करता है तो हाईएस्ट कंट्रैक्शन कहाँ पे होता है, ये साइड में। ये है हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल। लेफ्ट वेंट्रिकल में सबसे ज़्यादा कंट्रैक्शन होता है। क्यों होता है? क्योंकि लेफ्ट वेंट्रिकल से ब्लड थ्रू आओटा, आओटा एक हमारा ब्लड वेसल है, थ्रू आओटा पूरे बॉडी में जाता है, तो हाईएस्ट कंट्रैक्शन यहीं पे होता है। तो हमारा जब हार्ट बीट होता है तो हम कहाँ पे फील करते हैं, हमारे लेफ्ट साइड में। ओके, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है location of the heart. Actual में यही है location of the heart. The heart is right in the centre between the two lungs and above the diaphragm. हम, हमारा जो लंग्स है, सॉरी हार्ट है, हार्ट का एग्जैक्ट लोकेशन ये है और ये क्वेश्चन में आता है, ये हमारे बोर्ड में पूछा जाता है। ओके, कवरिंग, हार्ट का कवरिंग क्या है अब हम देखने वाले हैं। हार्ट एक डेलिकेट ऑर्गन है तो उसमें कुछ तो कवरिंग होगा, ठीक है। द, पहले हम हार्ट का साइज देखते हैं। The adult human heart is about the size of our closed feet. Closed fist, closed fist मतलब बंद मुट्ठी। हम एक बड़े आदमी का बंद, बंद मुट्ठी जितना बड़ा होता है, हमारा हार्ट अप्रोक्सीमेटली उतना होता है। यहाँ पे एग्जैक्ट साइज लिखा है कितना, 12 cm in length and 9 cm in width. मतलब आप अपने मुट्ठी को बंद करो, और सोचो आपकी मुट्ठी थोड़ी सी बड़ी है, एक एडल्ट की जितना बड़ी है। आपकी मुट्ठी को लेके आप बीचों बीच रखो, ठीक है, लेफ्ट एंड राइट के बीचों बीच रखो और थोड़ा सा लेफ्ट के तरह टिल्ट कर दो, तो वहीं पे हार्ट है, ओके। और उसका एग्जैक्ट लेंथ वाइड क्या है, ये है nine C M in length and sorry twelve C M in length and nine C M in width, okay. It is protected by a double membranous covering called pericardium. It is an important question. What is the covering of the heart or what is the protective covering of the heart? What is the double membrane, uh, membranous covering that protects the heart? The ये सब का आंसर क्या है? पेरिकार्डियम। ये एक इम्पॉर्टेंट है, ये एक इम्पॉर्टेंट है, ये इम्पॉर्टेंट है, ओके। पेरिकार्डियम के बाद उसमें एक फ्लूइड होता है जो जब भी हमारा चीज़ मतलब प्रोटेक्ट करने के लिए, इतना डेलिकेट ऑर्गन को प्रोटेक्ट करने के लिए एक फ्लूइड होता है। वो फ्लूइड का नाम क्या है? पेरिकार्डियल फ्लूइड, ओके। ये पेरिकार्डियम क्या कंटेन करता है? Pericardial fluid. आपको क्वेश्चन में आ सकता है, आया भी हुआ है, what is that fluid that contains in the heart, sorry that protects the heart और that is contained in the pericardium, okay. क्या आप लिखोगे? Pericardial fluid. It protects, ये पेरिकार्डियल फ्लूइड का फंक्शन है और पेरिकार्डियम भी आप बोल सकते हो, मतलब पेरिकार्डियम एग्जैक्टली नहीं है, अगर पूछता भी है तो यही फंक्शन है। और पेरिकार्डियल फ्लूइड का एग्जैक्ट फंक्शन क्या है? It protects the heart from the mechanical injuries and reduces friction during heart beat. ये इंपॉर्टेंट फंक्शन है, ये क्वेश्चन में आता है, ठीक है। ये क्या है? लोकेशन फंक्शन में मेनली ये आता है, okay. It protects the heart from the mechanical injuries and reduces frictions during heart beat. ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है आपको। Chambers of the heart. Heart में चार चैम्बर्स होते हैं, दो ऑरिकल होते हैं, दो वेंट्रिकल होते हैं। मैं आपको एक रफ डायग्राम बताती हूँ हार्ट का, इतना अच्छा तो मुझसे नहीं बनेगा लग रहा है जितना मुझको। ये हो गया थोड़ा सा, ये आप एडजस्ट कर लो, इतना अच्छा तो नहीं बना है, ओके। ये बीच में क्या है? ये सेप्टम है, ओके। ये यहाँ पे वॉल्व होते हैं, एग्जैक्ट नहीं बन रहा है, मतलब यहाँ से निकलते हैं वॉल्व, ओके। ये होता है वॉल्व। ये क्या है? ए मतलब ऑरिकल। ये भी क्या है? ए मतलब ऑरिकल। ये क्या है? वी, वी मतलब वेंट्रिकल। ये भी क्या है? वी, वी मतलब वेंट्रिकल। दो ऑरिकल होते हैं, दो वेंट्रिकल होते हैं, ओके।
ऑरिकल। हम आते हैं अभी ऑरिकल में। हमारे हार्ट में कितने ऑरिकल होते हैं? दो, एक राइट ऑरिकल, एक लेफ्ट ऑरिकल। बच्चों में अक्सर प्रॉब्लम ये होता है कि वो लेफ्ट राइट नहीं जान पाते, तो इजी ईजीएस्ट वे ये है कि आपके क्वेश्चन पेपर हो गया, आपका बुक हो गया, कुछ भी जो आपके पास है वो आप लाओ, आपके मतलब ऐसे बुक को खोलो और जहाँ पे भी हार्ट है बुक को जो खोल खोलोगे जब आप बुक को, उसका जो पेपर्स होंगे मतलब खोलने का साइड वो बाहर होगा और जो कवरिंग है वो आपके सीने के ऊपर होना चाहिए। तो आप अपने सीने के ऊपर उसको रख लो, चेस्ट के ऊपर आप रख लो, तो फिर आपको इजी हो जाएगा लेफ्ट राइट जाने में। ओके, ऑरिकल्स क्या है? थिन वर्ल्ड है। क्यों थिन वर्ल्ड है? राइट ऑरिकल और लेफ्ट ऑरिकल के उनके थोड़ा फंक्शंस हम देख लेते हैं। Right auricle receives blood from the vena cava and send it to the right ventricle. उन ये जो ऑरिकल हैं उनका ज़्यादा कुछ काम नहीं है। नॉर्मली ऑरिकल्स के काम क्या होते हैं? Receiving blood and sending it to the next ventricle. जो राइट ऑरिकल है वो क्या करता है? Vena cava superior and inferior vena cava से ब्लड रिसीव करता है। जो पूरा बॉडी से ब्लड आके थ्रू वेना कावा वो कहाँ पे गिरता है? हार्ट में वो गिरता है राइट ऑरिकल में। ओके, राइट ऑरिकल के बाद वो कहाँ पे जाता है? राइट वेंट्रिकल। राइट वेंट्रिकल से वो कहाँ से जाता, कहाँ पे जाता है? लंग्स। ओके, लंग्स में जाता है। फिर क्या होता है? लंग्स से कहाँ पे आता है? लेफ्ट ऑरिकल। सॉरी, मैंने यहाँ पे वेंट्रिकल लिख दिया है, ये क्या होगा? ऑरिकल। ओके, हाँ, मतलब ये एक सीक्वेंस है, ये आप याद रखो। पहले हमारे बॉडी में जो ब्लड है वो कहाँ से कहाँ आता है? वो पहले कहाँ आता है? वेना कावा के थ्रू कहाँ पे आता है? ऑरिकल में। कौन सा ऑरिकल में? राइट ऑरिकल में। फिर वो राइट ऑरिकल से कहाँ पे, कहाँ पे जाता है? राइट ऑरिकल से वो जाता है राइट वेंट्रिकल में। फिर राइट वेंट्रिकल से वो कहाँ पे जाता है? राइट वेंट्रिकल से वो जाता है लंग्स में। लंग्स से वो कहाँ पे जाता है? लंग्स से वो जाता है, I am sorry, हाँ, लंग्स से वो कहाँ पे जाता है? लंग्स से जाता है वो लेफ्ट ऑरिकल में। लेफ्ट ऑरिकल से कहाँ पे जाता है? लेफ्ट वेंट्रिकल में। फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से कहाँ पे जाता है? थ्रू आओर्टा और जाता है पूरा बॉडी में। ओके, ये एक सीरीज है, ये आपको याद रखना है। ऐसे आप, अगर आप याद रखोगे तो आपको इजी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लो, left ventricle receives the blood from the lungs and send it to the ventricle. Okay, कहाँ पे? लेफ्ट वेंट्रिकल में।
फिर वेंट्रिकल्स, वेंट्रिकल्स क्या है, सॉरी हाँ, वेंट्रिकल्स क्या है, थिक मस्कुलर वॉल। ऑरिकल में थिन क्यों है और वेंट्रिकल्स में थिक क्यों है, ये आप ऐसे देख सकते हो, ये आपको पता भी चल चुका होगा, क्योंकि हमारे जो ऑरिकल्स हैं वो कहाँ से कहाँ ब्लड सेंड करते हैं, वो वही उनके नेक्स्ट वेंट्रिकल्स को ही सेंड करते हैं, ठीक है। उनमें ज़्यादा कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन की ज़रूरत नहीं है, तो वो थिन वॉल्ड है। लेकिन जो वेंट्रिकल्स है वो कहाँ से कहाँ सेंड करते हैं, वेंट्रिकल्स पहले तो आप राइट वेंट्रिकल देख लो, राइट वेंट्रिकल्स कहाँ पे सेंड करता है, लंग्स में। उसमें थोड़ा सा कम कंट्रैक्शन होता है as compare to the left ventricle. Left ventricle क्या करता है, लेफ्ट वेंट्रिकल पूरे बॉडी में, मतलब आप सोचो हार्ट से पूरे बॉडी में इतना फोर्स में कंट्रैक्शन होता है कि अगेंस्ट ग्रेविटी वो ब्रेन में भी जाता है और वो पूरा टो तक, मतलब हमारे बॉडी में पूरा लास्ट एंड तक भी ब्लड पहुंचता है, ठीक है। तो लेफ्ट वेंट्रिकल में इसलिए सबसे ज़्यादा, मतलब मोटी सबसे ज़्यादा वॉल कहाँ पे होती है, थिक वॉल, मस्कुलर वॉल, वो होती है लेफ्ट वेंट्रिकल में, ओके। और राइट वेंट्रिकल में उससे एज कंपेयर टू दैट थोड़ी सी कम होती है, ठीक है। They pump the blood to longest distance, बहुत कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता है, इसलिए वेंट्रिकल्स में वॉल थोड़े से मोटे होते हैं एज कंपेयर टू ऑरिकल्स, और लेफ्ट वेंट्रिकल्स में सबसे ज़्यादा मोटी होती है, okay. Actually today we will end the class here, sorry, yes, today we will end the class here, uh, 'cause, uh, I'm not, uh, well actually, I'm having some throat problem. So from tomorrow class we will learn a very important topic, that is, uh, veins, uh, veins, arteries and all of the blood vessels of the heart, and we will learn it by sequence, कहाँ से कहाँ पे जाता है, मतलब पहले कहाँ आता है, फिर कहाँ आता है, फिर कहाँ जाता है, वो लर्न करेंगे। वॉल्व्स जो हमारे, उम, हार्ट में है वो लर्न करेंगे। फिर हमारे जो एट्रियल सिस्टोल और वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ये सब भी लर्न करेंगे, okay. Thank you student, have a nice day.